पिछले Episode में हम तुलसी राम जी की Aatmkatha के पहले खंड मुर्दैया का समापन कर चुके हैं कंक्लूडिंग Episode सहित, और आज से हम Manikarnika का पाठन शुरू करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा दूं कि ये पुस्तक दिखती किस तरह है। ये है Manikarnika Tulsi Ram जी की। ये है इसका फ्रंट साइड और ये इसका बैक साइड। सबसे पहले इसमें लेखक का देख पा रहे हैं परिचय है, उसके बाद लेखकीय भूमिका है, और इसका जो सबसे पहला संस्करण था वो 2014 में आया था और महज चौथे साल तक आते आते इसके पांच संस्करण निकल चुके थे। मेरे पास भी जो पुस्तक है वह इसके पांचवें संस्करण की है, 2018 में जो आया था। तो सबसे पहले शुरुआत मैं करूंगी ये जो पीछे लिखे हुए नोट है इसके साथ। चलिए शुरू करते हैं। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, Shalini बोल रही हूं। जय भीम, हुल जोहार। Manikarnika डॉक्टर तुलसी राम की Aatmkatha का दूसरा खंड है। पहला खंड मुर्दैया शीर्षक से प्रकाशित हुआ था। यह कहना अतिशयोक्ति नहीं है कि मुर्दैया को हिंदी जगत की महत्वपूर्ण घटना के रूप में स्वीकार किया गया। साहित्य और समाज विज्ञान से जुड़े पाठकों, आलोचकों व शोधकर्ताओं ने इस रचना के विभिन्न पक्षों को रेखांकित किया। शीर्षक शीर्षस्थ आलोचक डॉक्टर नामवर सिंह के अनुसार ग्रामीण जीवन का जो जीवंत वर्णन मुर्दैया में है वैसा तो प्रेमचंद की रचनाओं में भी नहीं मिलता। Manikarnika में मुर्दैया के आगे का जीवन है। Azamgarh से निकलकर लेखक ने करीब दस साल Banaras हिंदू यूनिवर्सिटी में बिताए। Banaras में आने पर जीवन के अंत का प्रतीक Manikarnika से ही लेखक को का जैसे नया जीवन शुरू हुआ। लेखक के शब्दों में गंगा के घाटों से, Banaras के मंदिरों से जो यात्रा शुरू हुई थी, अंतोतगत्वा वह कम्युनिस्ट पार्टी के दफ्तर में समाप्त हो गई। मार्क्सवाद ने मुझे विश्व दृष्टि प्रदान की, जिसके चलते मेरा व्यक्तिगत दुख दुनिया के दुख में मिलकर अपना अस्तित्व खो बैठा। मुर्दैया में जो विचार सुप्त अवस्था में थे वह Manikarnika में विकसित हुए। लेखक ने अपने जीवन अनुभवों का वर्णन करते हुए उस खास समय का भी को भी विश्लेषित किया है जिसके भीतर प्रवृत्तियों का सघन संघर्ष चल रहा था। Banaras जैसे इन कृति के पृष्ठों पर जीवंत हो उठा है। इस स्मृति आख्यान में कोलकाता भी है, अनेक वैचारिक संदर्भों के साथ।
तो मैं समझती हूँ जब मुर्दैया हम पढ़ते थे तो आप में से बहुत से लोग इस चीज को लेके कमेंट करते थे कि पढ़ते वक्त ऐसा लग रहा है कि जैसे मुर्दैया सामने जीवंत रूप में आपके सामने उपस्थित है। तो मैं समझती हूँ यहाँ जब परिपक्व विचारों में आप में और हमें से बहुत से लोग Banaras गए होंगे और वहां के घाटों का मुआयना किया होगा, बहुत सारी यादें होंगी आप लोगों की, लेकिन अब देखना यह है कि परिपक्व विचारों के साथ Tulsi Ram जी किस नजरिए से Banaras को Manikarnika में उतारते हैं। ये मैं ये मैं समझती हूँ कि बहुत रोचक रहेगा। चलिए शुरुआत करती हूँ इसकी लेखकीय भूमिका से। मुर्दैया को लिखने से पहले मुझे मालूम नहीं था कि इसमें छिपी कोई रचना होगी। मैं हमेशा कहता रहा कि Aatmkatha किसी भी व्यक्ति की अंतिम रचना होनी चाहिए, किंतु साहित्यिक पत्रिका तद्भव के संपादक अखिलेश ने मेरी उक्त अवधारणा को तोड़वा दिया। इस तथ्य को जानकर मुझे आश्चर्य हुआ कि प्रोफेसर पीसी जोशी, मणिंद्रनाथ ठाकुर तथा बद्री नारायण जैसे जाने माने समाज वैज्ञानिकों ने मुर्दैया को एंथ्रोपोलॉजी अर्थात मानव विज्ञान पर किया गया काम बताया। तो पिछले कंक्लूडिंग Episode में हमने इसके ऊपर चर्चा करी थी, बहुत सारी चीजों की चर्चा मैंने करी थी, लेकिन फिर भी कुछ पॉइंट्स को मैं कवर नहीं कर सकी थी क्योंकि वीडियो की लेंथ बहुत बढ़ रही थी। तो उन्हें मैं यहां पर कवर कर देती हूं कि मानव विज्ञान किस तरीके से इसे कहा गया है। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि समूह के तौर पर परिवार जो है वो समाज की सबसे छोटी इकाई माना गया है। तो सामाजिक तौर पर जो सामाजिक स्तर पर जो जातिगत भेदभाव होता है वे तो हम सबको दिखाई देता है, लेकिन पारिवारिक तौर पर जब व्यक्तिगत भेदभाव आपके साथ होता है वो किसी को दिखाई नहीं देता। परिवार ही जब आपका शोषण करे तब आपके पास और क्या उपाय बचता है, कहां जाना चाहेंगे आप उस समय में। तो ये जो शोषण है बचपन से महज तीन साल की उम्र से Tulsi Ram जी झेल रहे हैं पारिवारिक शोषण व्यक्तिगत तौर पर। उसका जो उन्होंने जगह जगह जिक्र किया है ये बेहद मार्मिक है। तो पारिवारिक उत्पीड़न का सजीव चित्रण व्यक्तिगत तौर पर तो है ही, साथ ही स्त्री वेदना को भी वे जोड़ देते हैं इसमें कि किस प्रकार कई सारे इंसिडेंट्स उन्होंने कवर किए हैं। कि सबसे पहला तो जो उनकी माँ का है कि माँ और पिताजी की लड़ाई में वे पिताजी से नफरत करते चले गए, माँ की तरफ ज्यादा उनका झुकाव हो गया कि जब पिताजी मारते थे माँ को तो उन्हें पसंद नहीं आता था, और एक जगह तो ऐसा जिक्र है कि उन्होंने अपने पिताजी को तमाचा जड़ दिया।
तो यहाँ पर स्त्री वेदना का पता चलता है कि किस प्रकार वह अपनी माँ को पिटता हुआ नहीं देख सके या स्त्रियों के प्रति कितने संवेदनशील रहे होंगे। और दूसरा इंसिडेंस जो वे बोलते हैं, पंडित जी की बेटी आशा का, कि महज एक गलत फहमी के चलते 11 साल की छोटी सी उम्र में उसकी शादी कर दी जाती है और बच्ची का सिर्फ़ यही रो रो कर कहना होता है कि हम मेरी पढ़ाई छूट गई बाबा। तो इस इन सारे इंसिडेंट्स को आप जो है प्रसंगों को मानव विज्ञान के तहत जोड़कर समझ सकते हैं, देख सकते हैं, परख सकते हैं। वहीं नामवर सिंह का कहना है कि ग्रामीण जीवन का जो जीवंत वर्णन मुर्दैया में है, वैसा प्रेमचंद की रचनाओं में भी नहीं है। बिल्कुल, क्योंकि मुर्दैया केवल क्षेत्र, एक भौगोलिक क्षेत्र नहीं रह जाता है। जब हम उसे पढ़ते हैं, वो हमारे अंदर कहीं ना कहीं समाता चला जाता है। और मुंशी प्रेमचंद जी की रचनाओं में पढ़कर हम व्यथित दुखित तो होते हैं, लेकिन इसको पढ़कर व्यथित भी होते हैं और साथ साथ इसे अपने अंदर हम महसूस भी करने लगते हैं। और इस प्रकार जैसे उन्होंने तुलना की है कि कफन में लिपटे मुर्दों की Dalit जीवन के साथ, जिसमें एक प्रसंग अगर आपको याद हो, पृष्ठ संख्या चौसठ चौसठ नहीं, चौंतीस, थर्टी फोर पे, जिसमें वे कहते हैं कि नीचे फूस बिछाते थे, आधी लुंगी होती थी, फिर हम लेटते थे, उसके ऊपर आधी लुंगी हम पर हमें ढककर दोबारा फूस बिछा दी जाती थी। बिल्कुल मुर्दों को भी इसी तरीके से लपेटा जाता है। तो वहाँ वो Dalit जीवन के कष्टों का, त्रासदी का जो कंपैरिजन है, तुलना है, वो मुर्दा जीवन से करते हैं। और वैसे भी ये सारी कहानी जो है अपने मुर्दा बना दिए गए समाज को लेकर ही उन्होंने लिखी है। मुर्दा किस तरीके से? कि यदि आपके विचार जो वैज्ञानिक दृष्टि है वही सुप्त अवस्था में चली जाए तो आप किसी मुर्दे से कम नहीं हैं। आप यंत्र चलित रोबोट्स की तरह हैं जो सोच समझ नहीं सकता, सिर्फ़ बटन दबाने से चल पड़ता है। तो ये सारी व्याख्याएँ थी जो पिछले Episode में मैंने छोड़ दी थी इंटेंशनली कि मैं उन्हें यहाँ पर कवर करूँगी। अभी तक मुर्दैया की सौ से ज़्यादा समीक्षाएँ आ चुकी हैं। परिणाम स्वरूप पचास से भी ज़्यादा शोध छात्र मुर्दैया पर देश भर के विश्वविद्यालयों में शोध कर रहे हैं। ये सारे तथ्य मुझे आज भी अविश्वसनीय जैसे लगते हैं। बिल्कुल लगते होंगे, क्योंकि जहाँ स्वयं तुलसी राम जी के पढ़ने लिखने का कोई ठिकाना नहीं हो पा रहा था, तय नहीं हो पा रहा था, वहाँ आज सैकड़ों की तादाद में लोग उनके ऊपर लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, उन्हें बोल रहे हैं, सेमिनार्स में उनकी मुर्दैया डिस्कस की जा रही है। आ, मैं ज़िक्र करना चाहूँगी, तकरीबन सात साल पहले का कोई वीडियो मेरी नज़रों के सामने से निकला अभी दो दिन पहले ही, जब मैं मुर्दैया के ऊपर नोट्स अपने बना रही थी, तो उसमें किसी जेएनयू छात्र ने उसको अपने YouTube channel पे चढ़ा रखा था एस के वीडियोस के नाम से। सात साल पहले का वीडियो है, उसमें डॉक्टर नामवर सिंह जो है मुर्दैया के ऊपर चर्चा कर रहे थे और साथ ही साथ Manikarnika जो आने वाली थी या जो आ चुकी थी उसके ऊपर उन्होंने चर्चा नहीं करी, क्योंकि लोगों से कहा कि इसको पढ़ेंगे उसके बाद हम चर्चा करेंगे। और वहाँ पर डॉक्टर तुलसी राम जी भी बैठे हुए थे, तो वहाँ पर जो है डॉक्टर नामवर सिंह जी बोलते हैं कि दोनों ही जो है वो शमशान और मुर्दों से ताल्लुक रखती हैं, नाम मुर्दैया भी और Manikarnika भी। तो अब पता नहीं तुलसी राम जी जो तीसरा अंश लिखने वाले हैं इसका, अपनी Aatmkatha का, उसका टॉपिक क्या होगा। तो वहाँ हँसी मज़ाक में तुलसी राम जी ने बोला था कि तीसरा टॉपिक होगा जेएनयू मौसी। तो सब खिलखिला के हंस पड़ते हैं। अब ये नहीं पता कि वे सीरियसली उस बात को बोल रहे थे या सिर्फ़ हँसी मज़ाक की ही बात थी, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है जेएनयू मौसी इसीलिए कहा होगा क्योंकि वैचारिक तौर पर किस तरह जब Dalit डिस्कोर्स की बात आती है तो चाहे वे कोई भी पार्टी हो, उनके विचार जो है हमेशा सुप्त अवस्था में ही दिखाई दिए हैं Dalit मुद्दों को लेकर। तो हो सकता है इसी वजह से उन्होंने जेएनयू मौसी कहा हो कि जैसे मुर्दैया Manikarnika बहने बहने लगती हैं, वैसे जेएनयू को भी कम ना समझा जाए, वो भी एक तरह का Manikarnika ही समझिए। तो ऐसा मुझे लगा। अब कितने सीरियस थे ये मैं कह नहीं सकती। मुर्दैया का दूसरा खंड Manikarnika के रूप में प्रकाशित हो रहा है। मुर्दैया में Azamgarh में 16-17 साल तक की अवस्था का लेखा जोखा था। उसके आगे करीब 10 साल मैंने हिंदू सॉरी Banaras हिंदू यूनिवर्सिटी अर्थात BHU में बिताया, जिसका परिणाम Manikarnika है। Banaras की Manikarnika किसी के भी अस्तित्व को हमेशा के लिए मिटा देती है, किंतु मेरे साथ एकदम उल्टा हुआ। Banaras में मेरा जीवन ही वहीं से शुरू हुआ। फिर भी मैं दुनिया के उन चंद लोगों में शामिल हो गया जो जीते जी शोकांजलि का शिकार हो गए। यही तुलसी राम जी की विशेषता है, किस तरह अपनी बात रखते हैं आपके सामने कि आपको तुरंत समझ में आ जाती है वे कहना क्या चाह रहे हैं। Banaras जहाँ पर लोग अपनी मुक्ति के लिए आते हैं, वहीं वैचारिक तौर पर अंधविश्वासों से मुक्ति तुलसी राम जी को मिली। जितने भी अवशेष, आखिरी के पैराग्राफ में वे कहते हैं कि अब भी मेरे अंदर कुछ अवशेष बचे हुए थे।
तो वो उनकी फाइनल तिलांजलि जो है वो Banaras में जाकर उन्होंने की, वैचारिक रूप से सक्षम होकर। तो इसलिए पढ़ने लिखने के महत्व को समझना चाहिए हमारे समाज को भी, और पढ़ने लिखने का मतलब सिर्फ एक नौकरी हासिल कर लेने से नहीं होना चाहिए। अक्टूबर 2010 के अंतिम दिनों की बात है। प्रसिद्ध साहित्यकार मुद्रा राक्षस ने मेरे मोबाइल पर फोन किया। उस समय दिल्ली के रॉकलैंड हॉस्पिटल में मेरी डायलिसिस चल रही थी। मेरी आवाज सुनकर वे चकित रह गए। पता चला कि लखनऊ के साहित्यिक सर्कल में ना जाने कैसे अफवाह फैल गई कि अब मैं इस दुनिया में नहीं रहा। इतना ही नहीं, दलितों की एक साहित्यिक सभा ने मुझे श्रद्धांजलि भी दे दी थी। आखिर किसी तरह मुद्रा राक्षस मेरे जीवन जीवित होने के साक्षी बन गए। तो ये है कि जहां पर लोग आमतौर पर दुखी हो जाते हैं, वहां अपनी वेदना को व्यंग का जामा पहनाकर तुलसी राम जी अपनी बात कहते हैं, जिससे वे बिल्कुल सहज हो जाती है और आप भी सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आप कहाँ गलत हैं। तो इस बाबत मैंने शिवराज सिंह बेचैन जी का भी एक आर्टिकल पढ़ा था मुर्दैया को लेकर, वो पढ़ने लायक है, यदि संभव हो आप लोगों के लिए तो उसे जरूर पढ़ें। नेट पे अवेलेबल है, सर्च मारेंगे तो मिल जाएगा। BHU में BHU मैं गया था इस अंधविश्वास के साथ कि Banaras में कोई भूखा नहीं रहता है, किंतु कुछ ही दिन बीते थे कि मेरी ये मान्यता ध्वस्त हो गई। तो दूर से पता नहीं क्या लगता है इन सब चीजों के बारे में, लेकिन जब आप किसी जगह पर अवेलेबल हो जाते हैं तो तब आपको वहां की हकीकत पता चलती है। परिणाम स्वरूप सारी अंधविश्वासी मान्यताएं ध्वस्त होती चली गईं। शीघ्र ही एक दिन ऐसा भी आया जब बुद्ध और मार्क्स ने मिलकर मेरे मस्तिष्क में बसे ईश्वर को ही ध्वस्त कर दिया। थोड़ी देर पहले ही मैं आपको इस चीज को एक्सप्लेन कर चुकी हूं कि किस तरीके से अपने अंधविश्वास को उन्होंने फाइनल तिलांजलि दी Banaras में। इससे पहले आसनसोल की नीला नीघा कोइलरई से निकलकर हबड़ा के दासनगर स्थित पीएल बोस आयरन कंपनी तक का सफर कोई खास काम नहीं आया। उच्च से उच्च शिक्षा प्राप्त करने की आकांक्षा नियमित रूप से बेचैन करती चली गई। इतनी विपरीत परिस्थितियों में भी इतनी जीवटता। गंगा के घाटों तथा Banaras के मंदिरों से जो यात्रा शुरू हुई थी, अंतोतगत्वा वह कम्युनिस्ट पार्टी के दफ्तर में समाप्त हो गई। मार्क्सवाद ने मुझे विश्व दृष्टि प्रदान की, जिसके चलते मेरा व्यक्तिगत दुख दुनिया के दुख में मिलकर अपना अस्तित्व खो बैठा। मुर्दैया में जो विचार सुप्त अवस्था में थे वे Manikarnika में विकसित हुए। तो सुप्त अवस्था में भी लिखे गए विचारों को इतना जीवंत रूप से उन्होंने उतारा है पन्नों पर। तो Manikarnika में जब इनके जो वैचारिक रूप से सक्षम ये हो गए थे, तब क्या उतारा होगा, मैं तो यही सोचकर हैरान हूँ। चाहे क्रांति का सपना हो या एक तरफा प्यार, मैंने दोनों का खूब मजा लिया। जब दोनों मामलों में धाराशाही हो गया तो उठते ही दिल्ली भाग गया। अतः मुर्दैया की तरह Manikarnika भी अधूरी रह गई। शायद इसीलिए तीसरा पार्ट वे लिखना चाह रहे थे। जाहिर है एक और हिस्सा लिखना शेष है। उम्मीद है Manikarnika भी मुर्दैया की ही तरह शोध छात्रों के लिए बहुत उपयोगी सिद्ध होगी। फ्रेंच दार्शनिक जां जैकब रूसो ने अपने बारे में कहा था, मैं औरों से बेहतर भले ही ना हूँ, किंतु औरों से भिन्न जरूर हूँ। यही बात रूसो से उधार लेकर मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। एक बार फिर अशोक महेश्वरी के प्रति मैं आभार प्रकट करता हूँ, जो पिछले तीन वर्षों से Manikarnika की लगातार मांग करते रहे। मैं जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जेएनयू की हिंदी विभाग की शोध छात्रा मुन्नी भारती को बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, जिसने Manikarnika का अधिकतर हिस्सा बड़े नाजुक समय में डिक्टेशन के माध्यम से कागज पर उतारा। जेएनयू की डॉक्टर सुनीता जी धन्यवाद की पात्र हैं, जिन जिसने Manikarnika को बहुत कम समय में कंपोज कर दिया। तुलसी राम, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, नई दिल्ली, एक एक शून्य शून्य छह सात, दस दिसंबर दो हजार तेरह को ये लिखा गया था और पहला संस्करण इसका 2014 में आया था और तुलसी राम जी की मृत्यु 2015 में हुई थी। तो अभी तकरीबन हफ्ता भर पहले की बात होगी, सुनील कुमार सुमन जी जो वर्धा यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, आप में से बहुत से लोग उन्हें जानते होंगे, फॉलो भी करते होंगे अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर, उनसे मुलाकात हुई थी। उन्होंने बताया कि किस प्रकार तुलसी राम जी जब डायलिसिस करके आते थे तो उनमें हिम्मत नहीं बचती थी कि वो कुछ कर सकें और अपनी आँख के सामने पढ़ते वक्त वे एक लेंस ऐसे लगा लिया करते थे जो उनके चश्मे के साथ अटैच रहता था, जब चाहा हटा लिया और जब चाहा उसको आँख के सामने कर लिया। तो एक ही आँख से उन्हें दिखता था और एक आँख के रहते ही जब उसकी भी रोशनी धीरे-धीरे कम होने लगी तो वो लेंस का इस्तेमाल करने लगे और किस तरीके से अपने स्टूडेंट्स को डिक्टेशन के माध्यम से वे सारी कहानी लिखवाया करते थे। तीसरे पार्ट के ऊपर भी काम चल रहा था, तो हो सकता है कुछ शोध छात्रों ने उसको संजो कर रखा हो, तो उनकी ड्यूटी बनती है कि सामने आए और किसी प्रकाशक से मिलकर इसको यदि संभव हो सके तो छपवाएँ। तो आज का ये Episode हम यहीं विराम देते हैं। अगले Episode में Manikarnika का पाठन हम शुरू कर देंगे। तब तक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में हमें अपने संदर्भ सहित टिप्पणियाँ देना भी ना भूलें। धन्यवाद।